जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online study uk में। Online study uk में आज हमारा economics में है निर्धनता वाला चैप्टर, ठीक है। निर्धनता वाला टॉपिक आज हमारा है गरीबी, ठीक है, Poverty. Poverty का अब हम बात करें गरीबी का, तो गरीबी के लिए क्या-क्या आवश्यक होते हैं। इससे पहले कि अगर क्लास आपने नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में जाके जरूर देखें, ठीक है, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो बात करते हैं आगे को बिना समय गवाए ही, ठीक है। तो बात करें गरीबी यानी कि Poverty, Poverty क्या होती है। Poverty की बात करें तो सबसे पहले साधारण शब्दों में अगर हम बात करें तो Poverty क्या होती है, गरीबी, जिसके पास क्या नहीं होता, रोटी कपड़ा और मकान नहीं होता। जैसे आसान भाषा में हम कहें रोटी कपड़ा और मकान जो आवश्यक हमारी नीड्स होती हैं अगर नहीं है तो वो क्या कहा जाएगा, गरीब कहा जाएगा, ठीक। उसके ऊपर अगर हम एडवांस में अगर लें तो प्राथमिक शिक्षा न होना और प्राथमिक चिकित्सा सुविधा न होना भी उसमें जुड़ जाएगा, तो ये क्या हो जाएंगे, हमारा गरीब कहा जाएगा, ठीक है। तो गरीबी का अर्थ की हम बात करें, वह स्थिति जब किसी व्यक्ति को जीवन की निम्नतम आधारभूत जरूरत जैसे भोजन हो गया, फूड हो गया आपका, वस्त्र हो गए यानी कि क्लॉथ यानी कि कपड़े हो गए, ठीक है, आवास हो गया आपका, शेल्टर यानी कि रेजिडेंस जो हो गया आवास आपका, अगर उपलब्ध नहीं होता, नहीं हो पाता है तो वो क्या कहा जाएगा, निर्धन व्यक्ति कह-, कहा जाएगा या गरीब कहा जाएगा, ठीक है। तो इसमें अगर उसके पास और क्या-क्या नहीं होगा, भोजन नहीं होगा, न्यूनतम जो आवश्यकताएं हैं कौन-कौन सी, भोजन नहीं होगा, कपड़ा नहीं होगा, मकान नहीं होगा, फूड क्लॉथ शेल्टर हो गया आपका, प्राइमरी एजुकेशन नहीं होगी, प्राथमिक शिक्षा नहीं होगी, और प्राइमरी हेल्थ फैसिलिटी अगर नहीं होगी, ठीक है, तो वो प्राथमिक चिकित्सा सुविधा अगर नहीं होगी तो वो क्या कहा जाएगा, गरीब कहा जाएगा, ठीक है। तो मनुष्य जब बुनियादी आवश्यकताओं की पूर्ति की स्थिति में नहीं होता है तब उसे क्या, गरीबी की श्रेणी में गिना जाता है, ठीक है। तो गरीबी की रेखा बनाई गई है, लाइन बनाई गई है, मापदंड बनाए गए हैं कि ये आदमी गरीब है और ये आदमी क्या है, ऊपर, गरीबी से ऊपर है। तो उनके लिए क्या कहा गया है, एक एपीएल बनाया गया है, ठीक है, भारत में एपीएल बनाया गया है और एक बीपीएल बनाया गया है, ठीक है। तो बीपीएल एपीएल क्या होता है, एबव Poverty लाइन होता है, गरीबी रेखा से ऊप-, गरीबी रेखा के ऊपर होता है, ठीक है। और बीपीएल हो गया बिलो Poverty लाइन, गरीबी रेखा के नीचे, ठीक है। इसके बाद हम बात करें जो गरीबी होती है, गरीबी का जो विकासशील देशों के संबंध में, ठीक है, जो डेवलपमेंट कंट्री हैं, डेवलप्ड कंट्री हैं, उनके संबंध में जो पहला वैश्विक गरीबी अनुमान लगाया गया था वो वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट के द्वारा लगाया गया था। कब लगाया गया था? सबसे पहले 1990 में, ठीक है, इसे नोट जरूर कर लें। जो विकासशील देशों के संबंध में हम कह सकते हैं कि पहला वैश्विक गरीबी अनुमान कब लगाया गया था वर्ल्ड बैंक जो वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट के द्वारा 1990 में 1990 में लगाया गया, ठीक है। वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट है, उसमें गरीबी को कैसे परिभाषित किया गया, ठीक है, तो कैसे परिभाषित किया गया उसमें उसमें गरीबी निम्नतम जीवन यापन स्तर करने की असमर्थता है, यानी जब निम्नतम जीवन यापन स्तर क्या होता है, अगर प्राप्त ना हो किसी आदमी को, किसी व्यक्ति को, ठीक है, किसी व्यक्ति को निम्नतम जीवन यापन स्तर अगर प्राप्त न हो तो वो व्यक्ति उस स्थिति को, उस व्यक्ति की स्थिति को क्या कहा जाएगा, गरीबी कहा जाएगा, ठीक है, समझ में आ गया होगा। सैद्धांतिक रूप से गरीबी की जो माप होती है, माप करने के लिए सापेक्षित और निरपेक्ष प्रतिमानों का प्रयोग करते हैं, ठीक है, सापेक्ष और निरपेक्ष प्रतिमानों का क्या करते हैं, प्रयोग करते हैं गरीबी के मापन के लिए, ठीक है। यानी सापेक्ष की बात करें तो सापेक्ष जो होती है रिलेटिव Poverty होती है, सापेक्ष निर्धनता, ठीक है, कंपनसेशन टू अदर, ठीक है, यानी कि क्या होती है अब जानते हैं हम, सापेक्ष गरीबी यानी कि रिलेटिव Poverty. इसके बारे में बात करें, सापेक्ष गरीबी जो होती है, सापेक्ष गरीबी यह स्पष्ट करती है कि विभिन्न आय वर्गों के बीच कितनी विषमता है, ठीक है, जो विभिन्न आय वर्ग के हैं, अलग-अलग अगर आय वर्ग के लोग हैं, उन व्यक्तियों के बीच अगर हम कंपैरिजन करें, ठीक है, तो उन कंपैरिजन में क्या होता है, ये क्या करता है, विषमता पैदा होती है, जो वही क्या कहलाती है, सापेक्ष गरीबी कहलाती है, रिलेटिव Poverty कहलाती है, ठीक है। इसे मापने की कितनी विधियां हैं, दो। जो रिलेटिव सापेक्ष Poverty है उसे नापने के दो, दो आपके विधियां दी गई हैं, ठीक है, हमारे economics में। तो कौन कौन सी दी गई हैं, सबसे पहले आपका है लॉरेंज वक्र, काफी महत्वपूर्ण है ये, और ये, ये जो टॉपिक है काफी महत्वपूर्ण है, इसमें से क्वेश्चन बनता ही बनता है, ठीक है। तो लॉरेंज वक्र किसके लिए यूज किया जाता है, आपका सापेक्ष गरीबी की माप के लिए यूज किया जाता है, इसके एक मापने की विधि होती है, ठीक है। लॉरेंज वक्र में क्या होता है, लॉरेंज वक्र में आपका आय की असमानता या आय की, आय का जो वितरण होता है, और जो गिनी गुणांक आपका है दूसरा, उसमें भी आय की असमानता या आय का वितरण होता है, ठीक है। तो इससे रिलेटेड होता है, यानी कि इनकम इनइक्वलिटी और डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम, और income inequality and distribution of income रहता है इनमें, ठीक है। बात करें, ये है लॉरेंज वक्र, आप स्क्रीन में देख रहे होंगे, इसमें आपकी सापेक्ष रेखा है, जो कुल आय है आपका, जो प्रतिशत कुल आय है आपकी यहाँ पे होगी, और जो आय प्राप्तकर्ता संचयी प्रतिशत ये रहेगा आपका, ठीक है। जो पूर्ण आपका पूर्ण जो समानता होती है वो जीरो होती है, और वन क्या होती है, पूर्ण असमानता होती है, ठीक है, आपका जो लॉरेंज कर्व है, लॉरेंज कर्व ये है, ठीक है। तो अगर ये पूर्ण जो निरपेक्ष समता रेखा है, निरपेक्ष जो समता रेखा है, अगर लॉरेंज वक्र क्या होगा, निरपेक्ष समता रेखा के पास अगर होगा, जितना पास होगा उतनी गरीबी और जो विषमता होगी वो कम होगी, ठीक है, आप समझ रहे होंगे। अगर ये जो वक्र है ये निरपेक्ष रेखा के समान मतलब होगा, अगर समान हो जाएगा यानी कि जीरो हो जाएगा, पूर्ण समानता में आ जाएगा, तो क्या होगा, गरीब कोई नहीं होगा, ठीक है। तो ये इससे लगाया गया है वक्र से। बात करते हैं इसके बारे में, लॉरेंज वक्र के बारे में। लॉरेंज वक्र जितनी ही पूर्ण समता रेखा के पास होगा, ठीक है, जितना ही पूर्ण समता रेखा के क्या होगा, पास होगा, उतना ही क्या होगा, उतना ही ए, क्या होगी, गरीबी जो विषमता होगी वो कम होगी। और जो लॉरेंज वक्र तथा गिनी गुणांक होते हैं वो आय की विषमता की माप से संबंधित होते हैं। किससे रिलेटेड होते हैं, आय की विषमता की माप से संबंधित होते हैं, ठीक है। Inequality of income, income inequality हम कह सकते हैं, ठीक है, आय की विषमता, ठीक है। आय की विषमता को प्रति व्यक्ति आय या कुजनेट्स विषमता वक्र से नहीं नापा जा सकता है, ठीक है। तो इसके बाद हम बात करें लॉरेंज वक्र, ठीक है। लॉरेंज वक्र जो है आपका 1905 में किसने दिया, मैक्स ओ लॉरेंज ने दिया, ठीक है, मैक्स ओ लॉरेंज ने दिया था। और जो गिनी गुणांक है 1912 में, 1912 में किसने दिया था, कोरेडो गिनी जो इटली के थे उन्होंने विकसित किया था गिनी गुणांक को, ठीक है। इसके बाद हम नेक्स्ट आगे को बढ़ें तो बात आती है दूसरा जो हमारा है सापेक्ष के बाद निरपेक्ष गरीबी यानी कि एब्सोल्यूट Poverty है। एब्सोल्यूट Poverty होती क्या है, एब्सोल्यूट Poverty के बारे में हम बात करें तो निरपेक्ष गरीबी का निर्धारण करते समय मनुष्य की पोषक, ठीक है, यानी कि जो खाना खाता है मतलब पोषक यानी कि पोषण वगैरह, ठीक है, उनकी आवश्यकताओं और अनिवार्यता के आधार पर, मनुष्य की पोषक की आवश्यकता और उसकी अनिवार्यता के आधार पर आय अथवा उपभोग व्यय के न्यूनतम स्तर को ज्ञात किया जाता है, ठीक है। अगर ये कैसे ज्ञात किया जाएगा, इसके अंतर्गत हम एक निश्चित मापदंड, ठीक है, एक हम एक आधार बेस बनाते हैं, एक मापदंड बनाते हैं, स्केल बनाते हैं, यहां पर यह तय करने के लिए कि कितने लोग इस मापदंड के नीचे और कितने लोग इस मापदंड के नीचे हैं और कितने लोग इस मापदंड के ऊपर हैं। अगर जो नीचे होंगे उस मापदंड से उन्हें हम क्या कह देंगे, गरीब कह देंगे, ठीक है, निर्धन कह देंगे। इसकी बात हम बात करें, इस निश्चित मापदंड को हम एक गरीबी रेखा या निर्धनता रेखा कहते हैं, ठीक है। तो हम ये मापदंड के स्केल बनाते हैं एक गरीबी रेखा का, ठीक है, तो ये निर्धनता रेखा कहलाती है हमारी। यानी कि जो निर्धारित किए गए न्यूनतम उपभोग व्यय को निर्धनता रेखा कहते हैं, ठीक है। न्यूनतम उपभोग व्यय को क्या कहते हैं, निर्धनता रेखा कहते हैं, Poverty लाइन कहते हैं, ठीक है। और इस न्यूनतम निर्धारित स्तर से कम व्यय करने वाले व्यक्ति क्या कहलाता है हमारा, गरीब कहलाता है, यानी कि कम खर्च करने वाला, जो हमारा एक न्यूनतम मापदंड होगा उससे नीचे खर्च, उससे कम खर्च करने वाला व्यक्ति क्या कहलाएगा, कम व्यय करने वाला व्यक्ति क्या कहलाएगा, वो गरीब कहलाएगा, ठीक है। निर्धनता की जो माप है, माप के लिए निरपेक्ष प्रतिमान का सर्वप्रथम प्रयोग खाद्य एवं कृषि संगठन, ठीक है, फूड एंड जो आपका एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन है उसके द्वारा उसके जो प्रथम महानिदेशक थे और वाइड 1945 में इन्होंने दिया था, ठीक है, निरपेक्ष गरीबी का। तो इसके बाद हमारी बात बात करते हैं भारत में निर्धनता, भारत में Poverty इन इंडिया, भारत में निर्धनता की हम बात करें, ठीक है, भारत में निर्धनता की हम अगर बात करें तो भारत में निर्धनता की माप करने के लिए निरपेक्ष प्रतिमान का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, तो काफी महत्वपूर्ण है, निरपेक्ष प्रतिमान का भारत में प्रयोग किया जाता है, सापेक्ष का नहीं किया जाता है, ठीक है। तो भारत में गरीबी की माप करने के लिए किसका यूज किया जाता है, निरपेक्ष प्रतिमान का, ठीक है। इसके बाद जो हमारे देश में योजना आयोग द्वारा गरीबी निर्धारण के संबंध में एक वैकल्पिक परिभाषा स्वीकार की गई है, जिसमें आहार संबंधी जरूरतों को ध्यान में रखा गया है। किसके द्वारा? प्लानिंग कमीशन के द्वारा। इसके बारे में हमने पहले वीडियो में बता चुके हैं, ठीक है, काफी विस्तृत। इसके बारे में अब बात करें हम जो जरूरतों को ध्यान में रखते हुए कौन सी परिभाषा दी है, उन्होंने उनकी जो योजना आयोग की अवधारणा के अनुसार उस व्यक्ति को निर्धनता की रेखा से नीचे माना जाता है जो ग्रामीण क्षेत्रों में प्रतिदिन 2400 कैलोरी, 2400 कैलोरी क्या लेता है पर डे ग्रामीण क्षेत्रों में, ग्रामीण क्षेत्रों का, ठीक है, ग्रामीण क्षेत्रों में क्या है 2400 कैलोरी, और शहरी क्षेत्रों में 2100 कैलोरी भोजन प्राप्त करने में असमर्थ रहता है, ठीक है। तो जो शहर में की बात करें, शहर में कितना 2100, 2100 कितना कैलोरी पर डे भोजन प्राप्त करने में असमर्थ रहता है, तो वो शहरी गरीबी कहलाएगा, शहर का गरीब कहलाएगा, ठीक है। गांव का गरीब हम माने तो उसे 2400 कैलोरी, ठीक है, 2400 कैलोरी पर डे अगर नहीं मिल पा रहा है तो क्या होगा, भोजन उसे अगर नहीं मिल पा रहा है 2400 कैलोरी, तो उसको वो ग्रामीण क्षेत्र में वो क्या कहलाएगा, गरीब कहलाएगा, ठीक है। तो ये उन्नीस सौ उनासी में वाई के अलग कमेटी ने क्या दिया था, poverty line on the basis of calorie में दिया था ये, ठीक है। कैलोरी के आधार पर गरीबी रेखा का निर्धारण करा था उन्नीस सौ उन्नासी में, ठीक है, उन्नीस सौ नाइनटीन सेवेंटी नाइन में। किसने, वाई के अलग ने, ठीक है, वाई के अलग ने करा था। इसके बाद हम बात करें जो भारत में निर्धनता रेखा के निर्धारण का पहला जो आधिकारिक प्रयास था, ठीक है, उसमें जो योजना आयोग द्वारा जुलाई उन्नीस सौ बासठ में किया गया था, ठीक है। तो योजना आयोग ने कब करा था निर्धनता रेखा का निर्धारण? उन्नीस सौ बासठ में जुलाई में, ठीक है, जुलाई में उन्नीस सौ बासठ में किया था, ठीक है। तो बात करते हैं आगे को, तो भारत में गरीबी निर्धारण का जो इतिहास क्या कहता है, भारत में गरीबी निर्धारण का इतिहास क्या कहता है। सबसे पहले दादा भाई नौरोजी आते हैं, the grand old man of India भी इन्हें कहा जाता है, ठीक है। इनकी पुस्तक poverty and un British rule in India काफी महत्वपूर्ण पुस्तक है, हर एक एग्जाम में ये पूछी जाती है, ठीक है। Poverty and poverty and un British rule in India, ठीक है, काफी महत्वपूर्ण पुस्तक है, इसको भी ये नोट जरूर कर लें। दादा भाई नौरोजी द्वारा लिखी गई है ये। इसमें इन्होंने पहली बार क्या करा था, गरीबी को, गरीबी को क्या करा था, न्यूनतम आवश्यकताओं की पूर्ति से लगाया था, ठीक है, गरीबी का अनुमान जो है। और उसके बाद क्या आता है, नीलकांत डांडेकर और वीएम रथ के फॉर्मूले, ठीक है, वीएम रथ के फॉर्मूले, इनके फॉर्मूले के आधार पर स्वतंत्रता के बाद पहली बार 1971 में वैज्ञानिक तरीके से गरीबी रेखा का निर्धारण किया गया, ठीक है। तो सबसे पहली बार वैज्ञानिक तरीके से गरीबी का निर्धारण कब किया गया? 1971 में किया गया। किसके द्वारा किया गया? नीलकांत डांडेकर और वीएम रथ के फॉर्मूले से किया गया, ठीक है, ये क्लियर हो गया आपका। तो जिसमें नेशनल सैंपल एंड, ठीक है, नेशनल सैंपल सर्वे जो एनएसएस है उसके उपयोग में, ठीक है, नेशनल सैंपल सर्वे एनएसएस उपभोग खर्च के आंकड़े का इस्तेमाल किया गया और वर्ष 1960-61 पर जो आधारित थे, ठीक है, जो किसने करे थे, योजना आयोग ने लिए थे, ठीक है। और वाई वाई के अलग समिति जो मैंने बताया था उन्नीस सौ उन्यासी में, ठीक है, 1979 में वाई के अलग की जो अध्यक्षता में योजना आयोग ने एक फॉर्मूला दिया था उन्नीस सौ उन्यासी में, 1979 में इस समिति का गठन किया गया था, वाई के अलग समिति, ठीक है। और इस समिति ने दांडेकर व रथ जो रथ के जो फॉर्मूले थे उसके आधार वर्ष बदलकर 1973-74 कर दिया, 1973 से 1974 कर दिया उन्होंने जो आधार वर्ष था, ठीक है, बेस ईयर थे। और पहली बार शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों के लिए इन्होंने क्या कर दिया, कैलोरी के आधार पर, ठीक है, कैलोरी के आधार पर गरीबी रेखा का डिवाइड कर दिया, on the basis of calorie में डिवाइड किसने करा, वाई के अलग कमेटी ने 1979 में, ठीक है। तो आपको पहले बता दिया 2100 कैलोरी पर डे अर्बन में होता है, ठीक है, और 2400 कैलोरी आपका ग्रामीण क्षेत्र में, रूरल, रूरल क्षेत्र में होता है, ठीक है। इसके बाद हम बात करें लक्कड़वाला समिति, लक्कड़वाला समिति की बात करें तो जो लक्कड़वाला समिति थी आपकी उसमें इस, यो, इस, इस योजना आयोग ने देश में निर्धनता, ठीक है, देश में निर्धनता की माप के लिए उन्नीस सौ नवासी में 1989 में प्रोफेसर टी डी लकड़वाला की अध्यक्षता में एक समिति गठित की थी और 1993 में इस समिति ने क्या करा, अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी, ठीक है। तो लकड़वाला समिति कब निर्धारित हुई थी, 1989 में। रिपोर्ट कब प्रस्तुत करी, 1993 में, ठीक है। किसने इसे बैठाया था इस कमेटी को, योजना आयोग के द्वारा, ठीक है। निर्धनता की माप के संबंधित यह है टी डी लकड़वाला समिति, ठीक है। और इसके अनुसार क्या था, राज्य में मूल्य स्तर के आधार पर अलग-अलग निर्धनता रेखा का निर्धारण किया गया, ठीक है। यानी प्रत्येक राज्य की निर्धनता रेखा भिन्न-भिन्न होगी, अलग-अलग राज्य की क्या कर दिया, अलग-अलग राज्य की जो निर्धनता रेखा थी उसे अलग-अलग कर दिया गया, ठीक है, अलग-अलग कर दिया गया, ठीक है। तो राज्यों के गरीबी अनु, इसको हम क्या कर सकते हैं, राज्यों के अनुसार गरीबी रेखा, ठीक है, राज्यों के अनुसार गरीबी रेखा कह सकते हैं इसे, ठीक है। तो इसके, इसके, इसके अनुसार 35 गरीबी रेखाएँ हैं जो शुरू में क्या थी, 28 थी, अलग-अलग कर दिया इन्होंने, ठीक है। और इस समिति ने जो इस समिति का प्रत्येक राज्य में ग्रामीण और शहरी निर्धनता के लिए अलग-अलग मूल्य सूचकांक की बात की गई थी, ठीक है। शहरी क्षेत्र में निर्धनता रेखा और शहरी क्षेत्र में निर्धनता रेखा, ग्रामीण क्षेत्र और शहरी क्षेत्र में निर्धनता रेखाएँ इन्होंने लक्कड़वाला समिति में इन्होंने बनाई थी। 1993 में इन्होंने रिपोर्ट सबमिट की थी, ठीक है। इसके बाद बात करें हम सुरेश तेंदुलकर समिति। सुरेश तेंदुलकर समिति की बात करें तो ये कब बनी थी, इन्होंने जो रिपोर्ट प्रस्तुत करी थी, रिपोर्ट 2009 में प्रस्तुत करी थी, ठीक है। और योजना आयोग ने इसे वर्ष 2004 में सुरेश तेंदुलकर की अध्यक्षता में समिति बनाई थी, ठीक है। जो तेंदुलकर समिति है, तेंदुलकर समिति जो है उसका जो मुख्य उद्देश्य क्या था, इसका परीक्षण करना था कि क्या भारत में गरीबी वास्तव में गिर रही है या नहीं, ठीक है। तो उन्होंने क्या चेक करने के लिए क्या किया कि क्या वास्तव में गरीबी जो रेखा है, गरीबी से रेखा से उभर रहे हैं लोग, आ रहे हैं गरीबी रेखा से ऊपर ही लाइन में आ रहे हैं या नीचे ही रह रहे हैं, वास्तविक उसे चेक करने के लिए ये कमेटी बनाई गई थी, ठीक है, जिसने अपनी रिपोर्ट 2009 में सबमिट करी, ठीक है। 2004 में गठित करी थी योजना आयोग ने। वेव इन, इसको हम क्या कर सकते हैं, वेव के आधार पर गरीबी रेखा, on the basis of expenditure, ठीक है। तो वेव के आधार पर गरीबी रेखा हम कह सकते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या था आगे जानते हैं, जो परीक्षण करने के लिए इसे योजना आयोग ने बनाया था, ठीक है। तो जैसा कि एनएसएसओ ने इकसठवें चक्र में स्थापित होता है और इसके साथ ही नई गरीबी रेखा तथा गरीबी से संबंध में अनुमान प्रस्तुत करना था, ठीक है। और इसको चेक परीक्षण करके अपना एक नया गरीबी रेखा का मतलब जो मापदंड अपना देना था इसमें, ठीक है। इन्होंने क्या दिया, वेब के आधार पर गरीबी रेखा दिया, ठीक है। तो इसने गरीबी रेखा निर्धारण उपभोग में लाए जा रहे खानी, खाद्य यानी जो खाद्यान्न है उपभोग में लाए जाने वाले, उनके अलावा छह बुनियादी आवश्यकताओं, शिक्षा, स्वास्थ्य, बुनियादी संरचना, स्व, जो स्वच्छ वातावरण होता है, महिलाओं की काम तथा लाभ की पहुंच के आधार पर जो क्या करा था, अपने गरीबी रेखा का निर्धारण किया था, ठीक है। समिति ने ग्रामीण क्षेत्र के लिए 2004-5 में मूल्य पर चार सौ छियालीस दशमलव चार आठ जो छह आठ रुपये का 2012 के मूल्य में 816 रुपये प्रति व्यक्ति प्रति माह तथा शहरी क्षेत्र के लिए पाँच सौ अठहत्तर रुपये अस्सी अस्सी पैसे 2012 के मूल्य में एक हजार रुपया मासिक रुपया प्रति माह उपभोग रखा था, ठीक है। तो कैसे कैसे रखा था इसके बारे में हम बात करते हैं, ठीक है। तो क्या था, जो शहरी क्षेत्र था, शहरी क्षेत्र अर्बन क्षेत्र की हम बात करें, अर्बन क्षेत्र में क्या रखा था, आर एस तैतीस रुपए पर डे, इसको डे के बाई याद, याद कर लीजिए, बाकी आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो शहरी क्षेत्र में क्या था, तैतीस रुपए पर डे अगर जो कमा रहा है तो वो क्या था, जो अगर तैतीस रुपए से तैतीस रुपए भी नहीं कमा रहा पा रहा है वो क्या था, गरीब था, ठीक है। या क्या था, पर मंथ एक हजार रुपये पर मंथ शहरी क्षेत्र में, ठीक है। और ग्रामीण क्षेत्र में बात करें, ठीक है, रूरल क्षेत्र में अगर बात करें तो वहां क्या था, आर एस सत्ताईस रुपए, सत्ताईस रुपए से नीचे जो कमा रहा था वो गरीब था, और सत्ताईस से ऊपर जो पर डे अगर कमा ले रहा था तो वो क्या था, एक गरीबी रेखा से ऊपर था, ठीक है। टोटल कितना, 816 रुपये पर मंथ ये कमा रहा है, तो क्या होगा, एक महीने में 816 रुपये अगर कमा रहा है तो वो ग्रामीण क्या है, ऊपर कमा रहा है तो गरीब नहीं है। अगर उससे नीचे भी नहीं कमा रहा पा रहा है 816 से कम में, तो क्या होगा, वो गरीब कहा जाएगा, ठीक है। तो ये किसने कहा था, सुरेश तेंदुलकर कमेटी ने वेब के आधार पर ये आंकड़े दिए थे, ठीक है। बात करें तेंदुलकर समिति ने गरीबी रेखा के निर्धारण के लिए जीवन निर्वाह की लागत सूचकांक यानी कि प्रति व्यक्ति उपभोग व्यय का आधार बनाया था, ठीक है। तो इसके बाद बात करते हैं हम नेक्स्ट सी रंगराजन समिति। सी रंगराजन समिति ने क्या किया था, सी रंगराजन समिति ने क्या किया था, सी रंगराजन समिति संयुक्त राष्ट्र संघ के अंग खाद्य एवं कृषि संगठन एफ ए ओ, ठीक है, एफ ए ओ के गरीबी का आकलन उपभोग के पोषण मूल्य अर्थात यानी कि कैलोरी मूल्य के आधार पर करता है, ठीक है। इसीलिए योजना आयोग ने तेंदुलकर समिति की जगह सी रंगराजन की अध्यक्षता में 2012 में, ठीक है, उसके जस्ट बाद जब उन्होंने 2012 में रिपोर्ट प्रस्तुत करी 2009 में तो 2012 में एक योजना आयोग ने सी रंगराजन की अध्यक्षता में एक समिति बनाई, समिति का गठन किया तो उसने अपनी रिपोर्ट जुलाई 2014 में प्रस्तुत की। इसने तेंदुलकर समिति के आकलन के तरीकों को खारिज कर दिया, ठीक है। उनका तेंदुलकर जो समिति ने जो आंकड़े दिए थे आपके तैतीस रुपये और सत्ताईस सत्ताईस रुपये पर डे वाला, तो वो उन्होंने खारिज कर दिया था सी रंगराजन ने, ठीक है। इसके बाद हम बात करें जो रंगराजन समिति के अनुसार 2011-12 में उनतीस दशमलव पांच प्रतिशत लोग गरीब थे। कितने? उनतीस दशमलव पांच प्रतिशत लोग क्या थे? गरीब थे। और तेंदुलकर समिति के ने ये अनुमान जो लगाया था उनतीस दशमलव सॉरी इक्कीस दशमलव नौ प्रतिशत लोग गरीब थे, ऐसा अनुमान लगाया था तेंदुलकर समिति ने, ठीक है। ग्रामीण जनसंख्या का तीस दशमलव जीरो नौ प्रतिशत और शहरी जनसंख्या का दो छब्बीस दशमलव चार प्रतिशत लोग क्या थे? गरीबी रेखा से नीचे थे। ये रंगराजन समिति के द्वारा एग्जैक्ट निकाला गया, ठीक है। तो रंगराजन समिति ने जो अखिल भारतीय स्तर पर ग्रामीण क्षेत्रों के लिए नौ सौ बहत्तर रुपये तथा शहरी क्षेत्र के लिए चौदह सौ सात रुपये प्रति व्यक्ति मासिक उपभोग व्यय को गरीबी रेखा के नीचे के, के रूप में परिभाषित इन्होंने किया था, ठीक है। तो रंगराजन समिति ने क्या करा, जो Poverty लाइन इन्होंने क्या करा, वेब के आधार पर ही करा था इन्होंने भी, ठीक है। लेकिन उसके बाद सुरेश तेंदुलकर कमेटी की सिफारिशों को उन्होंने खारिज कर दिया। उन्होंने क्या कहा कि जो शहरी है, नहीं भाई शहरी में क्या था पहले तैतीस रुपए पर डे था, यानी कि हजार रुपए पर मंथ। इन्होंने क्या कहा, नहीं ये शहरी जो है अर्बन में क्या है सैंतालीस रुपए जो बंदा अगर कमा नहीं पा रहा है तो वो क्या है, गरीब है, ठीक है। और चौदह सौ सात रुपये पर मंथ अगर उसके उसके पास नहीं आ पा रहे हैं तो वो अपना गुजर बसर नहीं कर सकता, वो गरीब है, ठीक है। और ऐसे ही ग्रामीण क्षेत्र की बात करें तो जहां सत्ताईस रुपये पर डे उन्होंने रखा था तेंदुलकर समिति में, तो इन्होंने क्या करा, इन्होंने बत्तीस रुपये रख दिया, ठीक है। बत्तीस रुपए पर डे के हिसाब से नौ सौ बहत्तर रुपए पर मंथ का इन्होंने डाटा रखा, ठीक है, सी रंगराजन समिति ने, ठीक है। इसके बाद 2014 में इन्होंने रिपोर्ट प्रस्तुत कर दी थी। इसके बाद हमारा नेक्स्ट आता है देश में निर्धनता रेखा के नीचे जो जनसंख्या के संबंध में ताजा आंकड़ों के आंकड़े जो योजना आयोग के द्वारा जुलाई 2013 में जारी किए गए, ठीक है। और राष्ट्रीय नमूना सर्वेक्षण संगठन जो है आपका एनएसएसओ, ठीक है, उसके द्वारा अड़सठवें दौर की जो सर्वेक्षण पर आधारित यह आंकड़े 2011-12 में 12 से लिए गए थे, ठीक है। और तथा जो सुरेश तेंदुलकर समिति थी उसके द्वारा सुझाए गए फॉर्मूले पर आधारित इस आंकड़ों का आंकड़ों के अनुसार क्या था, अब देखते हैं डेटा कि सुरेश तेंदुलकर के जो आंकड़े थे वो क्या थे उनके फॉर्मूले के आधार पर, ठीक है।
तो बात करें जो निर्धनता से नवीनतम आंकड़े थे उनकी बात करते हैं 2011-12 में, ठीक है। देश में 21.9 प्रतिशत जनसंख्या क्या थी, निर्धनता रेखा के नीचे है, जबकि ये सुरेश तेंदुलकर के आंकड़ों के हिसाब से है, ठीक है। 2004-5 में यह कितना था, सैंतीस दशमलव दो प्रतिशत थी, ठीक है। क्योंकि सुरेश तेंदुलकर समिति को उसे चेक करने के लिए भी आपका की गरीबी अगर कम हो रही है कि नहीं हो रही है करके भी गठित किया गया था, ठीक है, और उसके बाद रिपोर्ट देने को कहा गया था, ठीक है। आपका दूसरा जो है ग्रामीण क्षेत्रों में पच्चीस दशमलव सात प्रतिशत व शहरी क्षेत्रों में तेरह दशमलव सात प्रतिशत जनसंख्या क्या थी, निर्धन रेखा से नीचे थी। और देश में निर्धन की जो कुल संख्या थी वो थी छब्बीस दशमलव नौ करोड़ आकलित की गई थी टोटल, ठीक है, 2011-12 के अनुसार है ये। और राज्य में सर्वाधिक निर्धनता अनुपात जो है छत्तीसगढ़ में पाया गया था और ठीक है, और जो उनतालीस दशमलव नौ तीन प्रतिशत जनसंख्या निर्धनता के नीचे है। और इसके पश्चात झारखंड, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश और बिहार, ठीक है, इनमें जो सर्वाधिक अनुपात, जो निर्धनता अनुपात था इन राज्यों में था, ठीक है। इसके बाद हम बात कर रहे हैं जो केंद्र शासित प्रदेश हैं, केंद्र शासित प्रदेशों में निर्धनता रेखा के नीचे जीवन यापन करने वाले घटते क्रम में कौन कौन से हैं, दादर नागर हवेली और चंडीगढ़ फिर, ठीक है। उसके बाद सबसे कम निर्धनता वाले, निर्धनता जो अनुपात है उसमें गोवा में, गोवा में पांच दशमलव जीरो नौ प्रतिशत और इसके बाद केरल, हिमाचल प्रदेश, सिक्किम व पंजाब राज्य आते हैं जिनमें कम निर्धनता थी, ठीक है, जिनमें Poverty रेट कम था, ठीक है। इसके बाद हमारा आता है गरीबी जो निवारण, रोजगार, बीमा, शिक्षा, स्वास्थ्य, बाल विकास से संबंधित जो योजनाएं चलाई जा रही हैं उसके बारे में, ठीक है। इससे पहले बात करूं 2016 में, ठीक है, 2016 में ही अरविंद पनगड़िया टास्क फोर्स बनी थी जो गरीबी दूर करने के उपायों का, उपायों को ढूंढेगी, ठीक है। 2016 में बनी थी अरविंद पनगड़िया टास्क फोर्स 2016 में, ठीक है। और इन्होंने क्या करा था, इन्होंने किसमें सजेशन देगी, ये गरीबी दूर करने के उपायों को, उपायों में ये सजेशन देगी, ठीक है। फिर उन्नीस सौ तिरानवे में आपको लक्कड़ वाला बता दिया, ठीक है। और 2009 में ही एनसी सक्सेना कमेटी बनी थी जिसने, जिसने क्या करा था, ग्रामीण क्षेत्रों में बीपीएल परिवारों के लिए ये बनी थी एनसी सक्सेना 2009 में, ठीक है। एनसी सक्सेना समिति बनी थी किस लिए, BPL family in urban areas के लिए, ठीक है, और रूरल एरियाज के लिए एनसी, ठीक है। और 2010 में ही, 2010 में ही क्या बनी थी, 2010 में आपकी एसआर हाशमी, हाशिम समिति बनी थी, कमेटी जो बनी थी एस आर हामिद, और उसमें शहरी क्षेत्रों में बीपीएल परिवारों के लिए बनी थी ये कमेटी, ठीक है। और वर्ल्ड बैंक का जो Poverty लाइन है on the basis of expenditure, जो वर्ल्ड बैंक है आपका वो किस आधार पर करता है, व्यय के आधार पर। उसका जो व्यय आधार है पुअर, उसके वर्ल्ड बैंक के अनुसार पुअर कौन है, गरीब कौन है, वर्ल्ड बैंक के अनुसार जो है आपका वर्ल्ड बैंक के अनुसार पुअर कौन सा है? आपका जो क्या करता है, दो डॉलर पर डे नहीं कमा पाता है, ठीक है, वो क्या है, गरीब है। और एक्सपेंडिचर जो अत्यधिक निर्धन कौन सा है, जो क्या करता है 1.25 पर डे डॉलर अगर नहीं कमा पाता है 1.25 डॉलर, तो वो क्या है, अत्यधिक गरीब है वर्ल्ड बैंक की दृष्टि में, ठीक है। तो एशियन डेवलपमेंट बैंक का जो पुअर्टी लाइन है, एशियन बैंक, ठीक है, एशियन डेवलपमेंट बैंक का जो पुअर्टी लाइन है वो क्या है, वेब के आधार पर ही है गरीबी रेखा का। उनके अनुसार क्या है, जो निर्धन है, निर्धन कौन सा है, जो 1.35 पर डे डॉलर, ठीक है, 1.55, 1.35 पर डे अगर नहीं कमाता है डॉलर में तो वो क्या है, गरीब है। और जो उसके बाद जो एब्सोल्यूट आपको बता दिया, ठीक है, तो ये है जो गरीबी के आंकड़ों की हम बात करें, ठीक है, गरीबी के जो आंकड़े दिए जाते हैं, गरीबी के आंकड़े किसके द्वारा दिए जाते हैं, एनएसएसओ द्वारा, ठीक है, एनएसएसओ द्वारा एकत्रित किए जाते हैं, ठीक है। और निर्धनता रिपोर्ट योजना आयोग या नीति आयोग तैयार करता है। तो निर्धनता रिपोर्ट कौन तैयार करता है, गरीबी की रिपोर्ट कौन तैयार करता है? निर्धनता रिपोर्ट पहले योजना आयोग करता था, अब कौन करता है, नीति आयोग करता है, ठीक है, कौन करता है, नीति आयोग करता है तैयार, ठीक है। तो इसके बाद हम बात करें इसके योजनाओं के बारे में, आपको अन्नपूर्णा योजना, ठीक है, अन्नपूर्णा योजना ये काफी पूछी जाती हैं, ये योजनाएं मैंने ले ली हैं, ठीक है। तो योजनाएं कौन-कौन सी हैं, इस योजना का प्रारंभ 2 अक्टूबर 2000 को गाजियाबाद के सिखोंडा ग्राम में हुआ था, ठीक है। कहां से हुआ था, कब हुआ था, 2 अक्टूबर 2000 को हुआ था, गाजियाबाद के सिखोंडा ग्राम में हुआ था, उत्तर प्रदेश। और इस योजना का जो उद्देश्य था, देश में अत्य, जो अत्यंत निर्धन वृद्ध हैं उनके लिए रोटी की व्यवस्था करना था अन्नपूर्णा योजना के तहत, ठीक है। दूसरा है आपका राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 में, ठीक है, कब आया, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 में आता है। इसके तहत क्या होता है, यह अधिनियम 12 दिसंबर 2013 को प्रभावी हुआ। इसका मुख्य उद्देश्य लोगों को पर्याप्त मात्रा में गुणवत्तापूर्ण खाद्य को उचित मूल्य पर आपूर्ति के द्वारा खाद्य तथा पोषक सुरक्षा मुहैया कराना है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हो गया आपका तीसरा राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम नरेगा, ठीक है। अब क्या कर दिया, इसका नाम महात्मा गांधी रोजगार गारंटी योजना कर दिया गया, मनरेगा, ठीक है। इसकी शुरुआत जो की गई 2 फरवरी 2006 को की गई, ये पूछा जाता है, ठीक है। तो 2 फरवरी 2006 को कहां से की गई, आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश के बंदावली जिले के अनंतपुर गांव से की गई। कहां से, अनंतपुर गांव के आंध्र प्रदेश, बंदावली जिला आंध्र प्रदेश में 2 फरवरी 2006 को की गई, ठीक है। इसका जो नाम था, इसका जो नाम था 2 अक्टूबर 2009 को परिवर्तित करके क्या कर दिया गया, महात्मा गांधी रोजगार गारंटी योजना कर दिया गया, ठीक है। और इस नीति के निर्माता कौन थे, ज्यां द्रेज, ठीक है, इस नीति मनरेगा के जो नीति निर्माता थे ज्या द्रेज थे, वो बेल्जियम के एक अर्थशास्त्री हैं। इनका क्रियान्वयन ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा किया जाता है, ठीक है, इसके द्वारा ग्रामीण विकास मंत्रालय के अधीन ये योजना आती है, ठीक है। तो मनरेगा ग्रामीण गरीबों को जो संरक्षित करने की दिशा में प्रायोजित त्रिविधा मनरेगा, यानी कि मनरेगा, खाद्य सुरक्षा और ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन में से एक है, ठीक है। इसके बाद हम बात करें प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, चौथा है आपका प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना। इसकी शुरुआत 9 मई 2015 को हुई थी, ठीक है। किसने करी थी? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने की थी। और इस योजना के अंतर्गत बीमा धारक को दुर्घटना से मृत्यु की स्थिति में 2 लाख रुपए प्राप्त होगा और जिसमें वार्षिक जो प्रीमियम थी 12 रुपए की थी, यह भी पूछा जाता है, ठीक है। वार्षिक प्रीमियम पूछ लिया जाता है 12 रुपए, ठीक है। और जो बीमा धन था 2 लाख मिलेगा और जिसे जनधन खाते से ही हस्तांतरित लाभ लिया जाएगा, ठीक है। इसके बाद आता है पांचवा आपका अटल पेंशन योजना। इसकी शुरुआत 9 मई 2015 को हुई थी और प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा इसे किया गया था उद्घाटित, ठीक है। और इस योजना के अंतर्गत पेंशन की मात्रा तथा इसकी अवधि के निर्धारण के अंतर्गत, ठीक है, दी जाने वाले अंशदान पर निर्भर करेगी। 31 दिसंबर 2015 से पूर्व इसके अंतर्गत खोले जाने वाले खातों पर सरकार क्या करेगी, 5 वर्ष तक प्रीमियम, ठीक है, प्रीमियम और 50% जो अधिक है एक हजार रुपये वार्षिक होगा जो अंशदान करेगी, ठीक है। इसका कब की गई थी ये जरूर याद कर लें। इसके बाद आता है आपका प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना। इसकी शुरुआत 9 मई 2015 को की गई थी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। इस योजना में स्वाभाविक एवं दुर्घटना मृत्यु दोनों ही संबंधित है, ठीक है। और इसके अंतर्गत प्राप्त जो राशि है वो 2 लाख रुपए की है और इसके जो अंतर्गत 330 रुपए की वार्षिक किस्त थी, ठीक है। और इसको कौन करा सकता है, 18 से 50 वर्ष की आयु के संबंध में आयु वाले करा सकते हैं, ठीक है, 18 से 50। इसके बाद सातवां जो है आपका बच्चों को निःशुल्क शिक्षा तथा अनिवार्य अनिवार्य शिक्षा का अधिकार, ठीक है। तो 2009 में जो आरटीई एक्ट आया वो है ये, ठीक है। छियासीवें संविधान संशोधन, कौन सा संविधान संशोधन किया गया आरटीई एक्ट के लिए? तो आरटीई एक्ट के लिए छियासवां संविधान संशोधन किया गया, जिसमें उसका भाग तीन में अनुच्छेद 21 का कॉम है, ठीक है, समाविष्ट किया गया कि इस जिसके फलस्वरूप 6 से 14 वर्ष के जो बच्चे हैं उनकी आयु के सभी बच्चों के लिए क्या निःशुल्क शिक्षा और अनिवार्य शिक्षा को मूल अधिकार बना दिया गया इसमें, ठीक है। छियासवें संशोधन के द्वारा बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का मूल अधिकार 2009 में दिया गया और 1 अप्रैल 2010 से इसे प्रभावी किया गया, ठीक है, प्रभावी 1 अप्रैल 2010 से किया गया, ठीक है। इसके बाद आता है आपका जो योजनाएँ हैं, एक विस्तृत वीडियो बनाई जाएगी, ठीक है। अभी शॉर्ट में बता दे रहा हूं आपको, सर्व शिक्षा अभियान 2001 में, ठीक है, आपका राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान 2010 में, विद्यालय में राष्ट्रीय मध्याह्न भोजन, ठीक है, मध्याह्न भोजन जो है मिड डे मील उन्नीस सौ पचानवे में, साक्षर भारत 2009 में, राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन, ठीक है, 12 अप्रैल 2005 में, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन 2013 में, ठीक है, स्वच्छ भारत मिशन 2 अक्टूबर 2014 से, वाल्मीकि अंबेडकर मलिन बस्ती आवास योजना 2001 में, मिशन इंद्रधनुष 25 दिसंबर 2014 में, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये। इसके बाद बात करें एकीकृत बाल विकास तथा सेवा स्कीम 1975 में, आंगनवाड़ी केंद्र, ठीक है, राष्ट्रीय बाल बाल भवन 1956 में, कस्तूरबा गांधी विद्यालयों की योजना 20 जुलाई 2004 में, इंदिरा आवास योजना उन्नीस सौ पिचासी छियासी में, ठीक है, प्रधानमंत्री रोजगार योजना उन्नीस सौ तिरानवे में, प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना 2001 2000 और 2001 में, ठीक है, अंत्योदय अन्न योजना 2000 में, दीनदयाल उपाध्याय अंत्योदय योजना 25 दिसंबर 2014 में, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हो गया आपका प्रधानमंत्री जनधन योजना, महत्वपूर्ण है 28 अगस्त 2014 में। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना महत्वपूर्ण है 22 जनवरी 2015 में, ठीक है। सुकन्या समृद्धि योजना महत्वपूर्ण है 22 जनवरी 2015 में। जननी सुरक्षा योजना काफी महत्वपूर्ण है 12 अप्रैल 2015 में। कायाकल्प जन स्वास्थ्य 15 मई 2015 में, ठीक है। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना काफी महत्वपूर्ण है 1 मई 2016 में, ठीक है। ये योजनाएं थी इसमें, ठीक है। तो ये योजनाएं थी और हमने जाना इसमें कौन-कौन से क्या हैं, ठीक है, और गरीबी क्या होती है, ठीक है। इसके बाद हमारा दूसरा जो टॉपिक है, दूसरा जो टॉपिक रहेगा इसमें हमारा बेरोजगारी यानी कि Unemployment, जिसमें क्या काफी युवा इसमें जूझ रहे हैं, ठीक है। तो Unemployment क्या होता है, बेरोजगारी क्या होती है, उसके बारे में दूसरा हमारा नेक्स्ट वीडियो लेक्चर आएगा, ठीक है, काफी महत्वपूर्ण होगा वो भी। तो बने रहिए Online study uk के साथ। अगर वीडियो सही लगी तो शेयर जरूर कर दें और लाइक जरूर करें, जिससे कि वीडियो बनाने में भी उत्साहवर्धन होता रहे, ठीक है। तो जय हिंद।